Hello friends, welcome to my YouTube channel Neha learning point. जैसे कि आप सबको पता है कि अब H TET, C TET, railway और दिल्ली पुलिस का एग्ज़ाम आने वाला है और भी बहुत सारे एग्ज़ाम्स हैं जिसमें मैथ्स है जो वो आता ही आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब हम मैथ में ऑब्जेक्टिव अर्थमेटिक पढ़ेंगे, यानी कि मैथ्स के कुछ टॉपिक्स डिस्कस करेंगे। तो हमारा पहला टॉपिक है जो इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ वो है वो है problems on ages, age related question. Age related question her exams में पूछे जाते हैं, तो आज हम उसी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो मेरा पहला question, age of A and B are in the ratio of five ratio four, three years hence the ratio of their age will become eleven ratio nine, what is the present age of B. देखो इस क्वेश्चन में हमें ए और बी की रेशो दे रखी है फाइव रेशो फोर और थ्री इयर्स हेंस, एक हेंस और एक अगो। हेंस का मतलब है आज से तीन साल बाद और अगो अगर आ जाए तो आज से तीन साल पहले। तो इसमें हमें ये बोल रखा है थ्री ईयर थ्री इयर्स हेंस की रेशो हमें बता दिया, यानी तीन साल बाद उनकी रेशो होगी इलेवन रेशो नाइन और हमसे प्रेजेंट रेशो बी की पूछी गई है। तो अब हम इसे कैसे कर सॉल्व करेंगे? सबसे पहले हमने दोनों की एज है जो वो लेट कर ली, जो हमें पहले रेशो दे रखी थी फाइव रेशो फोर, हमने लेट कर ली। एज ऑफ ए और बी कितनी होएगी है वो है five x and four x. अब जो फाइव एक्स प्लस इसको हमने रेशो में लिख दिया five x by four x. मेरे से पूछी गई थी, हमें दे रखी थी जो रेशो थ्री ईयर्स हैं, इसलिए हम दोनों में थ्री थ्री ऐड कर देंगे, ऊपर भी और नीचे भी, न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर भी। थ्री इयर्स बाद उनकी जो रेशो बन जाएगी वो है इलेवन रेशो नाइन। तो हम तो इसको है वो क्या करेंगे, इलेवन इलेवन बाय बे नाइन से इक्वेट कर देंगे। इसके बाद जब आपकी इक्वेशन बन जाए तो उसके बाद सॉल्व करना बहुत आसान है। हम इसे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। क्रॉस मल्टीप्लाई का मतलब five x plus three multiply होएगा नाइन से और इलेवन मल्टीप्लाई होगा हमारा फोर एक्स प्लस थ्री से। इसके बाद जैसे बोर्ड मास का हमारा रूल होता है, सबसे पहले हम ब्रैकेट खोलेंगे, नाइन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, एक्स ऐसे की ऐसे साथ में लिखा जाएगा। नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। यहाँ पर भी सेम इलेवन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे forty four x plus eleven को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी थ्री।
इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट स्टेप होता है, जो हमारा वेरिएबल होता है उसे हम एक तरफ ले आते हैं वेरिएबल टर्म्स को, और जो हमारी कांस्टेंट टर्म्स होती है उसे हम दूसरी तरफ। लेकिन ये ध्यान रखना होता है अगर हमारे इक्वल के इधर अगर टर्म प्लस में है तो इक्वल के यहाँ पर आने पे हमारी टर्म क्या हो जाएगी, माइनस, यानी साइन चेंज हो जाते हैं। प्लस का साइन माइनस में चेंज हो जाता है, माइनस का साइन प्लस में। ऐसे ही मल्टीप्लाई हो तो वो डिवाइड में चला जाता है और डिवाइड हो तो वो मल्टीप्लाई में चेंज हो जाता है। देखो अब forty four, forty five x plus twenty seven equal था हमारा forty four x plus thirty three. अब हम यहाँ क्या करेंगे, फोर्टी फोर एक्स को इधर ले आएंगे तो forty five x minus forty four x only x रह जाएगा। थर्टी थ्री ट्वेंटी सेवन यहाँ प्लस का था, उधर जाके क्या हो जाएगा ट्वेंटी सेवन माइनस का, तो thirty three minus twenty seven क्या रहेगा सिक्स। एक्स की एक्स की वैल्यू आ गई सिक्स। हमसे पूछी गई थी रेशियो किसकी पूछी गई थी हमसे, ओनली बी की, तो बी की हमने रेशियो लेट की थी फोर एक्स, तो फोर को मल्टीप्लाई कर देंगे हम सिक्स से, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा twenty four years. I hope आपको ये पहला क्वेश्चन अच्छे से क्लियर होगा। अब हम मूव करते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन क्या है हमारा, a man is thirty times older than his son, eighteen years later he will be only thrice as old as his son, what is man's present age. देखो अब हमें बोला गया कि एक आदमी है जो तीस साल ओल्डर है, यानी तीस साल ज़्यादा एज है उसके अपने बेटे से, तीस साल बूढ़ा अपने बेटे से। अठारह एटीन ईयर्स लेटर यानी अठारह साल बाद वो कितना हो जाएगा अपने बेटे की एज का थ्राइस, थ्राइस यानी थ्री टाइम्स हो जाएगा। मैन की प्रेजेंट एज पूछी गई है। इसमें हम क्या करेंगे, देखो हमें दे रखी थी कि वो अपने बेटे से तीस टाइम्स ओल्डर है, तो हम क्या करेंगे उसके सन की एज लेट कर देंगे। लेट कर देंगे कि जो सन है उसकी प्रेजेंट एज है एक्स ईयर्स, तो मैन की क्या हो जाएगी थर्टी टाइम्स था, इससे थर्टी को एक्स से हम क्या करेंगे मल्टीप्लाई। उसके बाद हमें बोला गया है कि एटीन ईयर्स लेटर, दोनों में हम एटीन ऐड कर देंगे, thirty x plus eighteen, x plus eighteen. Eighteen years later जो मैन की एज थी वो बेटे से थ्री टाइम्स हो जाएगी। तो हम क्या करेंगे कि बेटे की एज जो एटीन ईयर्स बाद आई है उसको थ्री से मल्टीप्लाई। इसके बाद फिर हम हमारा वही सेम बोडमास यूज़ करेंगे, यानी सबसे पहले हम ब्रैकेट खोलेंगे, थ्री को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स, थ्री को एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी फोर। फिर एक्स वाली टर्म हम एक तरफ ले आएंगे और जिसके साथ वेरिएबल नहीं है यानी एक्स नहीं है वो टर्म हम दूसरी तरफ ले आएंगे। अब इसको thirty x minus three x कितना आ जाएगा twenty seven x, fifty four minus eighteen thirty six. Twenty seven x के साथ मल्टीप्लाई था तो जो टर्म मल्टीप्लाई होती है वो इक्वल के उधर जाने के बाद किस में कन्वर्ट हो जाती है, डिवाइड में चली जाती है, और जो डिवाइड में होती है वो मल्टीप्लाई। यहाँ पर हमारा twenty seven x, twenty seven x के साथ मल्टीप्लाई में था तो वो यहाँ के किस में हो गया डिवाइड में कन्वर्ट हो गया। अब ये सेम टेबल से कट रहे हैं तो इन्हें काटने के बाद हमारा क्या आ गया? फोर बाय थ्री। एक्स की वैल्यू हमारे पास आ गई फोर बाय थ्री, लेकिन हमने एक्स किसकी लेट की थी? सन की प्रेजेंट एज लेट की थी, हमसे पूछी किसकी गई है? मैन की। तो मैन की निकालने के लिए फोर बाय थ्री को मैं क्या करूँगी? थर्टी से मल्टीप्लाई। मैंस प्रेजेंट एज क्या है? थर्टी एक्स, तो thirty multiply by four by three equal होएगा फोर्टी ईयर्स। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन थर्ड। क्वेश्चन थर्ड हमें क्या दे रखा है? प्रेजेंट एज है ए बी सी, तीन है A B C, present age है A B C are in the proportion four seven and nine. Four seven और नाइन हमें रेशो दे रखी है। हमसे पूछी गया गया है एट ईयर्स अगो। अगो मैंने जैसे तुम्हें आपको पहले भी बताया था कि अगो होएगा पहले, यानी कि एट ईयर्स अगो, आठ साल पहले सम है उनके एज का वो कितना है? फिफ्टी सिक्स, और हमें प्रेजेंट एज निकालनी है। जैसे पहले ही भी ट्रिक बताई थी तुम्हें, जो तुम्हें पूछी गई है, जैसे अब हमें रेशो दे रखी थी four ratio seven ratio nine, इनको क्या करोगे? लेट कर लोगे। लेट करेंगे हम क्या, प्रेजेंट एज है जो ए बी और सी की क्या है four x seven x and nine x years. अब सम बता रखा है एट ईयर्स अगो, तीनों रेशो में से एट माइनस कर दो और उनको ऐड कर दो। सिंपल क्वेश्चन था और उसे इक्वेट कर दोगे फिफ्टी सिक्स से। तो हमने जो हमारी रेशो थी four x minus eight, seven x minus eight, nine x minus eight और तीनों को ऐड कर दिया इक्वल टू फिफ्टी सिक्स। फिर हम जब इसको ब्रैकेट खोलेंगे और ऐड करेंगे तो four plus seven plus nine कितना बन गया हमारा twenty x. Minus eight minus eight और माइनस एट, तीनों टर्म्स ए माइनस में है तो हम तीनों ऐड हो जाएंगे, लेकिन साइन किसका लगेगा हमेशा माइनस का। क्या हो गया minus twenty four equal to fifty six दे रखा है। अब ट्वेंटी एक्स, अब हम क्या करेंगे सेम जिसके साथ एक्स है वो एक तरफ, जिसके साथ एक्स नहीं है यानी वेरिएबल कोई भी नहीं है वो टर्म हम इक्वल के दूसरे साइड पे ले जाएंगे। तो हमारा यहाँ क्या आ जाएगा ट्वेंटी एक्स जो हमें दे रखा था वो क्या आएगा twenty x equal to fifty six plus twenty four था, और fifty six plus twenty four कितना आ गया एट्टी। यहाँ अब ट्वेंटी एक्स के साथ क्या है हमारा मल्टीप्लाई में है, इक्वल के उधर जाके क्या हो जाएगा डिवाइड में, तो एट्टी डिवाइड बाय में ट्वेंटी कितना आ गया हमारा फोर। अब यहाँ पर हमें ओनली एक्स की वैल्यू फोर आई है, हमारे पास प्रेजेंट एज नहीं आई। प्रेजेंट एज निकालने के लिए जो हमने रेशियो सेट की थी स्टार्टिंग में फोर एक्स सेवन एक्स और नाइन एक्स, उसमें एक्स की वैल्यू पुट करेंगे तो प्रेजेंट एज ए की कितनी आ गई four x, four multiply by four sixteen years, B की seven x seven multiply by four twenty eight years, nine x nine multiply by four thirty six years. I hope आपको ये समझ आ रहे होंगे। चलो अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है A man present age is two fifth of the age of his mother. एक आदमी की जो अब एज है वो कितनी है, उसकी जो मदर की एज है उसका टू बाई फिफ्थ है। आफ्टर एट ईयर्स, एट आठ साल बाद, he will be one half of the age of his mother. वो अपनी मदर की एज का वन हाफ यानी हाफ एज हो जाएगी। अगर मदर की उस वक्त जितनी भी होएगी उसकी एज उससे वन हाफ हो जाएगी। How old is the mother present age, how old is the, हमें पूछा क्या है मदर की, उसकी मदर की प्रेजेंट एज पूछी गई है। सेम जो हमसे पूछा गया उसको लेट कर देंगे, लेट कर दिया हमने प्रेजेंट एज है मदर की एक्स, तो उस आ, तो मैन की कितनी है टू बाई फिफ्थ एक्स, यानी टू बाई फिफ्थ ऑफ मदर बोली थी, इससे टू बाई फिफ्थ ऑफ हमने क्या कर दिया एक्स। अब eight years, after eight years यानी कि दोनों की एज में हम सेम वही चीज़ एट ईयर्स ऐड कर देंगे। एट ईयर ऐड करने के बाद दोनों में हमने दे क्या रखा है, he will be one half of the mother of his age, तो उसकी जो मदर की एज थी उसका हाफ कर देंगे, वो उस मैन की एज के बराबर होएगा। इसके बाद हमें देखो जब हमने किया था उसका हाफ तो हमारे पास क्या आ गया x plus eight equal to में वहाँ पर जो टू मल्टीप्लाई में था, टू डिवाइड में था, यहाँ के क्या हो गया टू मल्टीप्लाई में चला गया। अब सेम बोर्ड मास के अकॉर्डिंग हम पहले ब्रैकेट खोलेंगे तो टू टू जा four, four by five x, eight two जा एट को टू से मल्टीप्लाई, ब्रैकेट के बाद जो भी होता है वो ब्रैकेट के अंदर दोनों से मल्टीप्लाई हो जाता है। तो एट टू जा सिक्सटीन। सेम अब जिसके साथ वेरिएबल है एक्स वाली टर्म है वो उधर ले जाओ और जिसके साथ नहीं है वो इधर ले आओ। तो फोर बाई फाइव एक्स यहाँ प्लस की टर्म थी, इधर इक्वल के उधर जाके क्या होगी वो टर्म हमारी क्या होगी माइनस की। तो हमारे पास क्या आ गया x minus four by five x किसके बराबर हो गया सिक्सटीन, एट वहाँ प्लस का था, यहाँ पर एट क्या आ गया आगे माइनस का, सिक्सटीन माइनस एट। तो क्या आ गया अब यहाँ पर हमारे पास देखो यहाँ फोर बाई फाइव एक्स था, लेकिन यहाँ पर डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है, कुछ नहीं है तो हम वन मान के उसका एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम लेंगे तो हमारे पास फाइव और वन का एलसीएम कितना आ जाएगा फाइव आ जाएगा। फिर हम जब लेंगे तो five x minus four x, इसमें से फाइव में से फोर गया यानी ओनली एक्स रह गया, एक्स इक्वल टू में एट, क्रॉस मल्टीप्लाई करके एट फाइव जा फोर्टी एक्स की वैल्यू यानी कि एक्स की क्या लेट किया था हमने मदर की एज, तो मदर की एज कितनी आ गई हमारे पास यहाँ पर फोर्टी ईयर्स। अब हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है थोड़ा सा ट्रिक, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, ट्रिकी क्वेश्चन ट्रिकी सॉल्यूशन नहीं है, लेकिन इसकी थोड़ी सी स्टेटमेंट है तो थोड़ी सी ध्यान से समझना।
I am four years older than my sister मैं अपनी सिस्टर से फोर इयर्स ओल्डर हूँ। While my brother who is the youngest among us is seven years younger to myself लेकिन जो मेरा भाई है, जो हम में से सबसे ज़्यादा यंगेस्ट है, सबसे ज़्यादा जवान है, वो सेवन ईयर्स यानी यंगर यंगर होता है जो हमसे छोटा हो तो वो सेवन ईयर्स छोटा है मेरे से। My father मेरे फादर थ्री टाइम्स है एज ऑफ़ माई ब्रदर मेरे भाई की एज के थ्री टाइम्स है। My sister is eighteen years of age अब उसकी जो बहन की एज है सिस्टर की एज वो गिवन है, क्या दे रखी है eighteen years and my father is three years older than my mother. Father बता दिए जितनी एज मदर की है, उससे थ्री इयर्स ज़्यादा एज है फादर की। एज पूछी गई है हमसे मदर की। देखो ये क्वेश्चन की स्टेटमेंट थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, इससे हम जो हमें फ़र्स्ट लाइन में दे रखे हैं, हम उसी को लेट करके चलते हैं। देखो, हम मुझे बोल रखे हैं I am four years older than my sister तो पहले सिस्टर की एज लेट करो। लेट सिस्टर की एज लेट कर ली हमने एक्स ईयर्स फिर आई की यानी कि मेरी एज कितनी होगी? सिस्टर की एज में फोर इयर्स क्या कर दिया? ऐड कर दिया। उसके बाद क्या बोल रखा है? जो ब्रदर का ब्रदर है, जो सबसे यंगेस्ट है, वो मेरे से सेवन इयर्स यंगर है, यानी कि सात साल हम मेरी एज में, यानी आई की एज में सेवन इयर्स क्या कर देंगे? हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? एक्स माइनस ऑफ़ थ्री रह गया। इसके बाद स्टेटमेंट में हमें बोल रखे हैं my father father की बता रखे थ्री टाइम्स है age of my brother brother की एज हमारी निकल के आई थी एक्स माइनस थ्री तो उसको क्या कर दोगे अब थ्री से मल्टीप्लाई इसके बाद हमें जो बोल रखा है कि सिस्टर की एज भी गिवन है एटीन ईयर्स तो हम सबसे पहले क्या कर लेते हैं, हमारे पास एक्स की वैल्यू आ गई एटीन फिर फादर की, की क्योंकि उसके बाद लाइन में हमसे मदर की एज पूछी गई है और मदर की एज को फादर की एज से रिलेट किया गया है यानी कि जितनी फादर की एज है मदर की एज उनसे थ्री इयर्स क्या है कम है। तो देखो हमने क्या किया फादर की निकाल ली three x minus three x की वैल्यू पुट कर देंगे eighteen eighteen minus three fifteen fifteen three जा फोर्टी फाइव तो फादर की एज आ गई फोर्टी फाइव। मदर की क्या आ जाएगी? फादर की एज से थ्री इयर्स लेस तो forty five minus three equal to forty two years. यहाँ पर मदर की एज हमारी आ गई फोर्टी टू ईयर्स। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, Anil is as much younger to Vivek as he is older to Tarun. इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादातर हमारे एग्जाम में आते हैं। If the total of the ages of Vivek and Tarun is 45, 48 years, how old is Anil? देखो क्वेश्चन में हमें ये बता रखा है, तीन नाम दे दिए, अनिल, विवेक और तरुण। ये बता दिया Anil is much younger to Vivek. Anil Vivek से यंगर है एज ही, लेकिन वो तरुण से क्या है, ओल्डर है। तो हमने क्या कर दिया, विवेक की एज में से क्या कर दी, अरुण वो अनिल की एज क्या कर दी हमने माइनस। अब ये बता दिए लेकिन और अनिल की एज में से थे क्या तरुण की कर दी, क्योंकि इन तीनों में से हमारे पास क्या आया है, अनिल है विवेक से तो बड़ा है, इसलिए विवेक की एज में से माइनस कर दी, और लेकिन वो अरुण से क्या है, अन, वो अनिल विवेक से तो छोटा है लेकिन वो तरुण से क्या है बड़ा, इसलिए यहाँ पर अनिल की एज में से तरुण की माइनस कर दी। तो अब हमें ये क्या दे रखा है कि इधर हम एक तरफ तो अनिल की कर देंगे या माइनस ए है तो यहाँ जाके क्या हो जाएगा plus A, V plus T equal to में क्या आ गया टू ए। उसके बाद हमें दोनों का सम दे रखा था फोर्टी एट ईयर्स, तो हम फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को इक्वेट करेंगे तो यहाँ से हमारे पास ए की वैल्यू निकल के आ गई twenty four years. I hope आपको ये क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो है sum of the age of a man and his son is hundred years now. ये बता रखा है, सम बता रखा है मैन की और उसके बेटे की यानी सन की एज हंड्रेड ईयर्स है। अब फाइव ईयर्स अगो यानी पाँच साल पहले उनकी एज है वो किस रेशो में दे रखी है, टू रेशो वन। हमसे पूछी क्या गई है, what will be the ratio of the age of the man and son after ten years. ये टेन ईयर्स बाद की रेशो पूछी गई है दोनों की, मैन की भी और सन की। अब देखो कैसे करेंगे, जो हमें दे रखा है, हमें दोनों का सम दे रखा था हंड्रेड ईयर्स, तो हमने क्या कर दिया, हमने लेट कर दिया, लेट कर दिया मैन की एज है एक्स ईयर्स, तो सन की एज है हमारी हंड्रेड माइनस एक्स। हमसे फाइव ईयर्स बाद, फाइव ईयर्स अगो यानी पाँच साल पहले, तो दोनों की एज को हम रेशियो में लिख के फाइव माइनस कर देंगे और ये रेशियो में टू रेशियो वन के बराबर दी हुई है। इसके बाद सेम वही पहले वाली ट्रिक क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, वन मल्टीप्लाई हो जाएगा एक्स माइनस फाइव से और टू मल्टीप्लाई हो जाएगा hundred minus x minus five से। इसे फिर हम क्या करेंगे, एक्स वाली टर्म से एक तरफ, दो नॉन एक्स एक तरफ, तो हमारे पास क्या आ गया थ्री एक्स इक्वल टू में two hundred minus ten plus five, तो कितना हो गया थ्री एक्स इक्वल टू में वन नाइन्टी फाइव और एक्स की वैल्यू हमारे पास कट के क्या आ गई सिक्सटी फाइव ईयर्स। लेकिन एक्स हमने किसकी लेट की थी, मैन की, तो अब सन की निकालेंगे, क्या आएगी, एक्स अगर सिक्सटी फाइव है तो सन की कितनी आ जाएगी sixty five, hundred minus sixty five thirty five years. हमसे लेकिन क्वेश्चन में पूछा गया गया है टेन ईयर्स, टेन ईयर्स बाद की दोनों की रेशियो पूछी गई है, दोनों में टेन ईयर्स ऐड करके क्या कर देंगे हम, डिवाइड कर देंगे। तो ratio sixty five plus ten divide by में thirty five plus ten equal to seventy five by forty five, cut के रेशियो आ गई five ratio three. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। For more videos like and subscribe my channel. Thank you.